हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app.
Uttar Pradesh की बात करेंगे। यूपी के आजमगढ़ और Bulandshahr में नाबालिगों के साथ रेप की घटनाएं हुई हैं। Bulandshahr में चौदह साल की नाबालिग को रिजवान उठाकर ले गया। दबंगई ऐसी कि मुंह खोलने पर मुंह पर तेजाब फेंकने की धमकी भी दी।
वहीं आजमगढ़ में भी छह साल की मासूम के साथ रेप किया गया, जिसके बाद उसे अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। दरिंदगी करने वाले दानिश को गिरफ्तार कर लिया गया है।
तो Bulandshahr और आजमगढ़ से एक बार फिर से दरिंदगी की वारदात देखने को मिली है। Bulandshahr में चौदह साल की नाबालिग को न सिर्फ रिजवान उठाकर ले गया, बल्कि मुंह खोलने पर तेजाब फेंकने की धमकी भी दी।
वहीं आजमगढ़ में भी छह साल की मासूम के साथ रेप हुआ है, जिसके बाद उसे अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा है। हालांकि दोनों ही अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। हाथरस में दरिंदगी का शिकार बनी लड़की के परिवार ने कल शाम मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से बात की। मुख्यमंत्री ने परिवार को इंसाफ का भरोसा दिया। रात के अंधेरे में गुपचुप लड़की की चिता जलाने पर खेद भी जताया, लेकिन अभी तक आरोपी अधिकारियों पर कोई कार्रवाई नहीं की गई है।
आधी रात के अंधेरे में Hathras पुलिस प्रशासन की इस अंधेरगर्दी को जिसने भी देखा, जिसने भी सुना, हैरान रह गया। जीते जी जिस लड़की को गरिमा नहीं मिली, पुलिस प्रशासन की वजह से उसे मरने के बाद भी सम्मान नहीं मिला। मुख्यमंत्री योगी ने जब पीड़ित परिवार से बात की तो परिवार ने अपना ये दर्द भी उन्हें बताया।
लास्ट में मैंने मेरी बेटी से मेरी अंतिम मुख यात्रा नहीं कराई, तो उसके लिए बोलेगा उसको उसके लिए मैं बहुत खेद मानता हूँ।
हाँ, तो क्या
जिस बात को लेकर परिवार को दर्द है, जिसकी शिकायत परिवार ने खुद मुख्यमंत्री योगी से की, जिस चीज के लिए खुद मुख्यमंत्री ने खेद जताया, उसको छुपाने के लिए हाथरस से लखनऊ तक पुलिस और प्रशासन के अधिकारी लीपापोती करते रहे।
देर रात तक पोस्टमार्टम के बाद से जब बॉडी पहुंची तो परिवार वालों की सहमति से और उनकी उपस्थिति में ये अंत्येष्टि कराई गई। दूसरा चीज़ की डेड बॉडी भी खराब हो रही थी, इसलिए घर के जो लोग थे उन लोगों ने सहमति जताई थी कि रात में ही कर दिया जाना उचित होगा।
इन्हीं की सहमति से उसका अंतिम संस्कार किया गया है और इन्हीं के परिजन वहाँ पे उपस्थित थे। ये आरोप लगाना बिल्कुल गलत है कि इनकी मर्जी के विरुद्ध किया।
अधिकारी चाहे जो भी दलील दे, लेकिन तस्वीरें झूठ नहीं बोलती। आप इन तीन तस्वीरों को देख लीजिए। पहले पुलिस ने चिता सजाई, फिर सफेद कैन के सहारे चिता में आग लगाई और आग लगाने के बाद पुलिस वहां से भाग गई। इन तीनों तस्वीरों में कहीं भी परिवार के लोग नजर नहीं आते। पुलिस प्रशासन के लोग परिवार की सहमति की बात करते हैं, लेकिन परिवार ने उस वक्त भी इसका जोरदार विरोध किया था।
हमारे यहाँ ये रात को नहीं होता है, ठीक है, हमारे वहाँ होगा सुबह, सुबह चाहे कुछ भी हो सुबह होगा, चाहे जान चली जाए लेकिन सुबह होगा। मैंने आपको बोल दिया, आप चाहे मेरी जान लेना चाहे कुछ भी करें, लेकिन ये होगा सुबह।
तुम फाइनल बोल दिए,
फाइनल बोल दिया और घर वाले भी बोलेंगे।
घाट से मुर्दा को वापस नहीं जाना चाहिए,
वापस तो नहीं जाता है सर, वापस तो नहीं
रास्ता से वापस नहीं आता कभी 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 वापस नहीं
घर पे क्यों नहीं उतारी वो लड़की? घर पे उतारनी चाहिए सर पहले लड़की को। जब ये शमशान में सीधे क्यों ले आए, घर पे उतारनी चाहिए।
पुलिस परिवार की रजामंदी की बात करती है, लेकिन पीड़ित की मां तो बार बार बेटी का शव घर ले जाने की गुहार लगाती रही।
हमारी बेटी को घर तक ले ले जाया जाए। हमारे जो हिंदू नियम है, हमें हल्दी वगैरह लगानी होती है, हम अपनी बेटी को हल्दी वगैरह लगा के हमारी आखिरी बच्ची की विदाई है, अब लौट के तो दोबारा नहीं आएगी। <laughs> हम अपनी बच्ची की अपने घर से ही, दरवाजे से ही विदाई करना चाहते हैं।
पुलिस ने उस गुहार को अनसुना कर दिया। रात में चिता जलाने पर मुख्यमंत्री योगी ने पीड़ित के पिता से खेद तो जताया है, लेकिन अभी तक इस घटना में शामिल अधिकारियों पर कोई कार्रवाई नहीं की है। जब तक इन अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं होती तब तक इंसाफ अधूरा रहेगा।
नमस्ते भारत में हम तीनों एंकर्स, मैं, विकास और प्रतिमा, केवल स्टूडियो के भीतर बैठकर घटनाओं के बारे में आपको नहीं बताते। हम बड़ी खबरों में खुद ग्राउंड जीरो पर जाकर उन्हें महसूस करते हैं, चाहे वो अयोध्या में राम मंदिर निर्माण की खबर हो या फिर बॉलीवुड में ड्रग रैकेट का जाल। और हाथरस की बेटी के लिए इंसाफ की आवाज बुलंद करने भी हम पहुंचे हैं मौके पर।
सवाल पुलिस वालों पर पहले ये उठ रहा था कि आपने पहले केस में ही लिपापोती करनी शुरू कर दी, आपको रेप का केस रजिस्टर करने में आठ दिन का वक्त लग गया, हालांकि पहले आपने कुछ और धाराएं लगाई थी, और उसके बाद जो गरिमापूर्ण तरीके से उस लड़की का अंतिम संस्कार होना चाहिए था वो हक भी आपने परिवार से छीन लिया।
हाथरस की बेटी की मौत के बाद उसके शव के साथ अपमान की ये खबर कल सुबह हमने नमस्ते भारत में दिखाई थी। जिस तरह हाथरस की बेटी को मरने के बाद भी सम्मान नहीं मिला, इसके खिलाफ हमने आवाज बुलंद की, पुलिस और प्रशासन पर सवाल उठाए, इंसाफ की मांग की। प्रशासन के इस शर्मनाक रवैये ने हमें झकझोर कर रख दिया। पीड़ित परिवार के दर्द का एहसास करने के लिए नमस्ते भारत की एंकर प्रतिमा मिश्रा भी हाथरस में पीड़ित के गाँव तक पहुंची, उस चिता तक पहुंची जिसकी आग में शासन के प्रति सम्मान और विश्वास झुलसा था, जिसको सजाने में कानून का इकबाल उजड़ गया था।
अधिकार केवल जीवित व्यक्ति के नहीं होते। देश का संविधान मौत के बाद भी अपने नागरिकों को सम्मानपूर्वक अंतिम संस्कार का अधिकार देता है। गरिमापूर्ण जीवन केवल जीवित व्यक्ति के अधिकार नहीं है, बल्कि मृत्यु के बाद भी ये अधिकार लागू होते हैं। लेकिन हाथरस की इस बेटी से उसका यह अधिकार भी छीन लिया गया।
कल पूरे दिन प्रतिमा मिश्रा हाथरस में पीड़ित परिवार के साथ रही। परिवार के दर्द के बारे में ABP News के जरिए पूरे देश को बताया बताया कि किस कदर एक परिवार को आखिरी बार उसकी लाडली का चेहरा तक नहीं देखने दिया गया।
ये बताइए कि कल जब उनके निधन की बात पता चली, आपको परिवार वालों का फोन आया था कि मनीष आपकी बिटिया नहीं रही अब इस दुनिया में, उसके बाद बताया गया होगा परिवार वालों की तरफ से कि लेकर आ रहे हैं घर।
बताया गया होगा। तो आप तो ये उम्मीद कर रही होंगी कि बिटिया घर आएगी,
हाँ, हमको मिट्टी घर लेके आएंगे, नहीं देख पाई अपनी बेटी का,
मुंह नहीं देख पाई आप। और आखिरी तीन दिन पहले आप यहाँ आ गई थी तो आपकी बात भी नहीं हुई।
नहीं हो पाई मेरी बात।
नमस्ते भारत में इंसाफ के लिए इस मुहिम को हम तब तक चलाते रहेंगे जब तक ये परिवार इंसाफ नहीं पाता। पुलिस प्रशासन के शर्मनाक रवैये का पर्दाफाश तब तक करते रहेंगे जब तक उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई नहीं हो जाती।
मैं जहां खड़ी हूं यहां से महज तीन घंटे की दूरी पर देश के सबसे बड़े अस्पताल हैं, लेकिन जो बेटी न ठीक से बोल पा रही थी न ठीक से चल पा रही थी, उसे बेहतर इलाज के लिए महज तीन घंटे की दूरी पर बने बड़े अस्पतालों में ले जाने में हाथरस प्रशासन को आठ से नौ दिन लग गए।
हमारी साथी और आपकी दोस्त प्रतिमा मिश्रा आज स्टूडियो में इसलिए नहीं है क्योंकि वो हाथरस गई हुई है। हम इस बड़ी खबर पर आपको पल पल की जानकारी प्रतिमा के जरिए देते रहेंगे। अगली खबर है uttar pradesh के बलरामपुर से। बलरामपुर में भी हाथरस जैसी घटना सामने आई है। यहां बाईस साल की छात्रा को अगवा कर गैंगरेप करने और लड़की के पैर और कमर की हड्डी तक तोड़ने के आरोप लगे। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया।
हमारे बच्चे का सारा सामान ले ले।
बेटे की इस हालत ने मां का दिल तोड़ दिया है।
हमारे
मां का रो रो कर बुरा हाल है।
बच्चे का सारा सामान ले ले।
जिसने घटना सुनी उसका दिल बैठा जा रहा है।
हमारे
आरोप है कि बाईस साल की छात्रा को अगवा कर गैंगरेप किया गया और बाद में एक रिक्शे वाले ने बच्ची को घर पहुंचाया।
लड़की सुबह दस बजे बिमला विक्रम में एडमिशन कराने गई थी। एडमिशन कराने लौटने के समय तीन चार लड़के उसको हाथ दिए, जबरदस्ती गाड़ी में उसको बैठा लिए, उसके हाथ में इंजेक्शन लगाए, उसके उसको ले गए, उसके अपने रूम पे ले गए, उसके साथ गैंगरेप किए हमारे बच्चे को। बच्ची का पैर तोड़ दिए, कमर तोड़ दिए। हमारी बच्ची एकदम अपंग हो गई थी। हमारी बच्ची को रिक्शा वाला लाया लाद के।
परिजनों का आरोप है कि आरोपियों की दरिंदगी की वजह से बच्ची के पैर और कमर की हड्डी टूट गई, जिसकी वजह से उसकी हालत बिगड़ी। हालत बिगड़ने पर युवती को लावारिस छोड़ दिया गया।
अब तीन लोगों का नाम वो बताया डॉक्टर ने, तीन लोगों को नाम, तो कहें भैया मैं दवा नहीं किया।
हम्म हम्म।
उसके बाद में जब हम कहा तब ये we go लगा है, दवा किसने किया, तो कहीं कोई डॉक्टर किया होगा। अब ये तो ये लोग वो लोग बताएंगे कि दवा किसने किया है।
नहीं, लड़की किस हालत में मिली, क्या देखने से आपको लग रहा था?
लड़की का हालत हम देखने से ये हुआ कि लड़की के साथ वो, वो किया गया है, रेप किया गया है और इसको कुछ नशीली चीज़ दे दिया गया है।
घर पहुंचने पर लड़की के हाथ में ग्लूकोज चढ़ाने का ड्रिप लगा था। उसके पेट में जलन हो रही थी। उसने पूरी कहानी माँ बाप को बताई, लेकिन माँ बाप चाहकर भी अपनी बच्ची को बचा नहीं पाए।
जब बच्ची के न बोलने भर का ताकत था, न उठने भर का ताकत था, मुँह से आवाज ही कुछ भी नहीं निकले कि मम्मी क्या हुआ क्या नहीं। बहुत पूछे, कुछ भी नहीं बोली। फिर दस मिनट के बाद उसके पेट में जलन होने लगा। फिर कही है मम्मी हम मर जाएंगे, हमारे पेट में बहुत जलन होती है।
आरोप है कि जिले की पुलिस ने पूरी घटना को दबाने का भरसक प्रयास किया। मामला बलरामपुर के कोतवाली गैंसड़ी क्षेत्र का है, जहां पुलिस कह रही है कि रिपोर्ट मिलते ही दोनों आरोपियों को एफ I R दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया गया।
तो इस प्रकरण में पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करते हुए जो नामजद अभियुक्त हैं इनको गिरफ्तार कर लिया है और पुलिस इसमें आगे छानबीन करके जो भी दोषी पाए जाएंगे उनको गिरफ्तार करेगी और इनके खिलाफ कठोर से कठोर हम लोग कार्रवाई करेंगे।
पुलिस के मुताबिक अपहरण की घटना उनतीस सितंबर को हुई, जबकि तीस तारीख को युवती की मौत हो गई। पुलिस का दावा है कि मृतका के भाई द्वारा नामजद दोनों अभियुक्तों को बलराम पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है। मृतका के हाथ पैर तोड़ने वाली सूचना असत्य है, पोस्टमार्टम में इसकी पुष्टि नहीं हुई है। परिवार यूपी में कानून व्यवस्था पर सवाल उठा रहा है कि आखिर कैसे दिन दहाड़े लड़की का अपहरण किया जाता है। क्या यूपी में लड़की का घर से निकलना ही सुरक्षित नहीं है?
अरे।
uttar pradesh में रेप और गैंगरेप की घटनाएं लगातार सामने आ रही हैं। रेप की घटनाओं से जनता गुस्से में है, वहीं पुलिस के बर्ताव से भी लोगों का गुस्सा भड़क रहा है। अपराधियों के हौसले कितने बुलंद हैं कि वो नाबालिगों को भी नहीं छोड़ रहे। सवाल ये कि uttar pradesh में राज किसका चलता है?
कभी हाथरस की दरिंदगी, फिर बलरामपुर की हैवानियत, Bulandshahr में नाबालिग से रेप और आजमगढ़ में नाबालिग बनी शिकार। ये तस्वीरें Bulandshahr की हैं, जहां गांव के दबंग रिजवान ने इस चौदह साल की मासूम को अपनी दरिंदगी का शिकार बना डाला। आरोप है कि सोती नाबालिग को रिजवान ने बेहोश किया और उठाकर ले गया।
मैंने ना देखा, मतलब हमारे बरामदे में हम सभी सो रहे, वो दीवार दागता आया। पहले उसने लाइट बंद करी ऊपर जो खंबे पे जल रही,
फिर क्या हुआ, क्या करा उसके साथ?
फिर उसने मुंह पर रुमाल लगाया, नशे में मुंह बेहोशी हालत में उठा के ले गया मुझे वो घर से बाहर निकाल के, गेट खोल के।
फिर
फिर मतलब बाहर कैंटर खड़ा था मतलब खेत में, उसके बाद में वो कैंटर की साइड में उसने मेरे साथ बुरा काम भी करा।
घटना uttar pradesh के Bulandshahr में उनतीस सितंबर की रात की है। हौसला इतना बुलंद कि मुंह खोलने पर जान से मारने की धमकी भी दी।
हाँ, मुझे धमकी भी दी उसने, और जब मेरी चीख निकली ना तो उसने मेरे मुंह में कपड़ा भी ठूसा, उसने धमकी भी दी मारने की।
क्या धमकी दी?
बोल रहा था कि तेजाब डाल के तेरे मुंह पे जला दूंगा और तूने ये बात किसी को बताई तो।
अब परिवार रिजवान को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की मांग कर रहा है।
मेरी डिमांड यही कि वो गिरफ्तारी, उनकी हो दोषियों को उनको सजा मिले।
मदद के लिए पुलिस के दरवाजे पर जब परिवार पहुंचा तो पुलिस ने एफ I R दर्ज कर ली। पर यह बयान सुनिए जो पुलिस की संवेदनहीनता को दिखाता है।
अपनी चौदह वर्षीय बेटी के साथ रेप करने के संबंध में एक तहरीर थाने पे आज शाम को चार बज के छब्बीस मिनट पे दी गई, जिसमें उनके द्वारा बताया गया कि उनका पड़ोसी लड़का रिजवान है जो लगभग बीस साल का है, उसके द्वारा रात में उनकी बेटी के साथ रेप किया गया। दिन भर ये लोग आपस में शायद पंचायत आदि करते रहे।
सुना आपने पुलिस का ये रुख।
दिन भर ये लोग आपस में शायद पंचायत आदि करते रहे।
इसी रुख से पीड़ित परिवार पुलिस के पास जाने की हिम्मत दिखाने में डरता है। वहीं आजमगढ़ में भी छह साल की मासूम के साथ दरिंदगी हुई, जिसके बाद उसे अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। जीएनपुर कोतवाली क्षेत्र में छह साल की मासूम के साथ दरिंदगी करने वाला दानिश गिरफ्तार हो गया है।
ये अभियुक्त उसके घर के सामने रहने वाला है तथा उसका इसके घर पर आना जाना था और उसके घर से काफ़ी निकट के संबंध उस नवयुवक के थे। अभियुक्त को गिरफ्तार कर कर लिया गया है।
यहाँ भी पीड़ित परिवार से मिलने मीडिया कर्मी पहुंचे तो पुलिस ने उन्हें रोक दिया। uttar pradesh में रेप के आंकड़ों पर जरा गौर कीजिए। दो हज़ार उन्नीस में तीन हज़ार पैंसठ केस यानी आठ केस रोजाना, दो हज़ार अठारह में तीन हज़ार नौ सौ छियालीस केस यानी ग्यारह केस रोजाना, दो हज़ार सत्रह में चार हज़ार दो सौ छियालीस केस यानी बारह केस रोजाना, दो हज़ार सोलह में चार हज़ार आठ सौ सोलह केस यानी तेरह केस रोजाना। गैंगरेप के आंकड़ों पर गौर कीजिए। दो हज़ार उन्नीस में गैंगरेप के तीन सौ एक केस, दो हज़ार अठारह में चार सौ बयानवे केस, दो हज़ार सत्रह में छह सौ छिहत्तर केस, दो हज़ार सोलह में छह सौ बयासी केस। इसकी एक बड़ी वजह महिलाओं पर अपराध के मामले में सजा पाने की दर बेहद कम है। दो हज़ार सत्रह में सिर्फ सत्ताईस दशमलव आठ मामलों में सजा हुई, दो हज़ार अठारह में सिर्फ सत्ताईस दशमलव दो मामलों में सजा हुई, दो हज़ार सत्रह में सिर्फ बत्तीस दशमलव दो मामलों में सजा हुई, दो हज़ार सोलह में सिर्फ पच्चीस दशमलव एक मामले में सजा हुई। जाहिर है जब अपराधियों को सजा नहीं मिलेगी तो भला वो कैसे डरेंगे।
और अब वक्त हो चला है सोने चांदी सोने चांदी के रेट जानने का। आपको हम बता देते हैं कि देश में सोना चांदी के रेट क्या रहे पिछले चौबीस घंटे के दौरान। सोना प्रति दस ग्राम कितना रहा ये हम आपको बता रहे हैं। दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई। दिल्ली में जो रेट था वो उनचास हजार दो सौ रुपए प्रति दस ग्राम था, इसमें पांच सौ नब्बे रुपए का उछाल दर्ज किया किया गया। मुंबई में जो रेट था अड़तालीस हजार नौ सौ पचास प्रति दस प्रति दस ग्राम था, इसमें छह सौ चालीस रुपए का उछाल दर्ज किया गया। कोलकाता में जो रेट था उनचास हजार सात सौ सत्तर सात सौ तीस, यहाँ पर पांच सौ अस्सी रुपए का, और चेन्नई में अड़तालीस हजार तीन सौ चालीस, यहाँ पर भी पांच सौ अस्सी रुपए का उछाल दर्ज किया गया। दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई में चांदी का भाव जान लेते हैं। चांदी प्रति किलो इकसठ हजार रुपए थी और सभी जगह दो हजार रुपए का उछाल दर्ज किया गया। तो चारों महानगरों में जो है चांदी का रेट एक समान था और उछाल भी प्रति किलो दो हजार रुपए का दर्ज किया।
और अब एंकर चॉइस में जानिए खबरें इत्मीनान से। बॉलीवुड ड्रग मामले में पहली बार सबसे बड़े सुपरस्टार शाहरुख खान का नाम आया है। दैनिक भास्कर की खबर के मुताबिक एन सी बी की पूछताछ में ड्रग पेडलर्स ने बॉलीवुड के चार हीरोज का नाम लिया, जिसमें शाहरुख खान के अलावा रणबीर कपूर, अर्जुन रामपाल और डीनो मोरिया भी शामिल हैं। इससे पहले केवल ए, डी, आर और एस के कोड नाम से बातें कही जा रही थी। अब ये साफ हो गया है कि ए का मतलब है अर्जुन रामपाल, डी से है डीनो मोरिया, आर से है रणबीर कपूर और एस से है शाहरुख खान का नाम। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने ड्रग्स मामले में अभी अभिनेत्री दीपिका पादुकोण, सारा अली खान और श्रद्धा कपूर को क्लीन चिट नहीं दी है। एन सी बी सूत्रों के मुताबिक तीनों एक्ट्रेस के बयान लगभग एक जैसे हैं। तीनों में एक जैसी ही बात कही गई। माल को सिगरेट, हैश को पतली सिगरेट, वीट को मोटी सिगरेट या रोल्ड सिगरेट बताया गया। एन सी बी को शक है कि तीनों को मुंबई के एक बड़े वकील गाइड कर रहे हैं। फिल्मकार अनुराग कश्यप को आज मुंबई पुलिस के सामने पूछताछ के लिए पेश होना है। एक बॉलीवुड एक्ट्रेस की शिकायत के बाद मुंबई पुलिस ने अनुराग कश्यप को आज हाजिर होने के लिए कहा है। मुंबई पुलिस ने अनुराग कश्यप को सुबह ग्यारह बजे वर्सोवा पुलिस स्टेशन पूछताछ के लिए बुलाया है। एक्ट्रेस ने अनुराग कश्यप के खिलाफ पुलिस में रेप का मुकदमा दर्ज करवाया था। हालांकि अनुराग ने उन आरोपों को बेबुनियाद बताया है।
यूपी के हाथरस में हुए गैंगरेप केस की पीड़िता का शव रात के अंधेरे में जलाने पर यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने खेद जताया है। सरकार के बुलावे पर पीड़िता के पिता से CM Yogi ने वीडियो कॉल के जरिए बात की। लड़की के पिता के मुताबिक सीएम ने इस बातचीत में अंतिम संस्कार को लेकर खेद प्रकट किया। इस गैंगरेप केस की जांच एस I T करेगी। मुख्यमंत्री ने सात दिन के भीतर जांच पूरी करने को कहा है। यूपी सरकार ने पीड़ित लड़की के परिवार को सरकारी नौकरी और पच्चीस लाख रुपए की मदद का भी ऐलान किया है। यूपी के बलरामपुर में भी हाथरस जैसी बर्बर वारदात हुई है। यहां बाईस साल की छात्रा को अगवा कर गैंगरेप किया गया। ये वा, ये वारदात उस वक्त हुई जब छात्रा एक कॉलेज में एडमिशन के लिए गई हुई थी। आरोपी उसे सड़क पर लावारिस हालत में छोड़कर फरार हो गया। एक रिक्शे वाले ने बेहोश पड़ी लड़की को उसके घर तक पहुंचाया। बाद में अस्पताल ले जाते समय लड़की की मौत हो गई। घर वालों के मुताबिक लड़की से इस कदर बर्बरता की गई कि उसकी कमर और टांग भी तोड़ी गई है। इस मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। यूपी के आजमगढ़ में भी एक दिल दहला देने वाली वारदात हुई है। छह साल की मासूम बच्ची को दरिंदगी का शिकार बनाया गया। बच्ची से बलात्कार का आरोप उसी के पड़ोस में रहने वाले एक व्यक्ति पर लगा है। पीड़ित की मां का कहना है कि उनकी बच्ची घर के बगल में ही आरोपी के घर खेलने गई थी। आरोपी बच्ची को बहला फुसलाकर कहीं और ले गया और उसके साथ दरिंदगी की। बाद में बच्ची खून से लथपथ लौटी, उसे महिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। आरोपी दानिश को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
कृषि बिल के खिलाफ पंजाब में किसानों के आंदोलन का आज चरण शुरू हो जाएगा। आज से किसान रेल रोको आंदोलन करने जा रहे हैं। आज इकतीस किसान जत्थेबंदियां पंजाब में रेल रोको आंदोलन शुरू करेंगी। आज सुबह ग्यारह बजे पंजाब के किसान विरोध प्रदर्शन करेंगे। ऐसे आसार हैं कि अमृतसर, बठिंडा, मानसा, बरनाला, फिरोजपुर में बड़ा प्रदर्शन हो सकता है। एन डी ए से अलग होने के बाद आज से अकाली दल भी कृषि बिल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन तेज करेगा। बिहार विधानसभा चुनाव के लिए आज से नामांकन शुरू हो रहा है। हालांकि अभी किसी भी पार्टी या अलायंस के ओर से उम्मीदवारों की घोषणा नहीं हुई है। टिकटों को लेकर पटना में पार्टी दफ्तर के बाहर नेताओं का तांता लगा हुआ है। बिहार चुनाव के पहले चरण में सोलह जिलों को इकसठ सेवेंटी वन सीटों के लिए नामांकन आज से है। नामांकन दाखिल करने की आखिरी तारीख आठ अक्टूबर है, जबकि बारह अक्टूबर को नाम वापस लिए जा सकते हैं। बिहार चुनाव में आज एन डी ए में सीटों के बंटवारे का ऐलान हो सकता है। बी जे पी के बड़े नेता पटना पहुंच चुके हैं। बी जे पी के बिहार प्रभारी भूपेंद्र यादव और बिहार चुनाव के लिए पार्टी के प्रभारी देवेंद्र फडणवीस दोनों कल पटना पहुंचेंगे। टिकटों को लेकर एन डी ए में अभी घमासान मचा हुआ है, लेकिन बी जे पी नेता भूपेंद्र यादव का दावा है कि गठबंधन में सब कुछ बढ़िया है। गठबंधन संकट टालने के लिए अमित शाह ने भी मोर्चा संभाल लिया है। वो नीतीश और चिराग पासवान दोनों के संपर्क में है।
बिहार में चुनावी सरगर्मी के बीच सुशांत सिंह राजपूत के पिता और बहन नीतीश कुमार से मिले हैं। ये मुलाकात पटना में मुख्यमंत्री आवास पर हुई है। सुशांत के पिता के के सिंह और बहन नीतू सी एम हाउस में करीब एक घंटे से भी ज्यादा वक्त तक रहे। उनके साथ सुशांत के बहनोई I P S अफसर ओ पी सिंह भी थे। सुशांत के पिता और नीतीश के बीच सुशांत केस पर चर्चा भी हुई है। सुशांत के पिता ने केस की जांच सी बी आई से कराए जाने को लेकर नीतीश कुमार को शुक्रिया कहा है। आज से दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के टर्मिनल टू से फ्लाइट शुरू हो जाएगी। तकरीबन छह महीने बंद रहने के बाद यह टर्मिनल खुलने जा रहा है। सभी सुरक्षा मानकों के साथ यहां से हवाई सेवा शुरू होगी। इंडिगो और गो एयर की घरेलू उड़ानें टी टू टर्मिनल से ऑपरेट होंगी। टर्मिनल टू से पहले पच्चीस मई को कुछ सीमित विमानों के लिए और टर्मिनल थ्री से हवाई सेवा शुरू की गई थी। उसकी सफलता को देखते हुए टर्मिनल टू पर संचालन शुरू किया जा रहा है। कोरोना काल की पाबंदी हटने के हटाने के लिए गृह मंत्रालय ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके तहत अब जल्द ही सिनेमा घरों में रौनक लौट सकती है। नई गाइडलाइन के मुताबिक सिनेमा हॉल पंद्रह अक्टूबर से खुल सकेंगे, लेकिन सिनेमा हॉल शर्तों के साथ खुलेंगे। केवल पचास फीसदी तक लोगों को ही इजाजत होगी। स्कूलों स्कूल खोलने का निर्णय पंद्रह अक्टूबर तक राज्य सरकारों को अपने स्तर पर लेना होगा।
I P L में कल रात खेले गए मुकाबले में शाहरुख खान की टीम कोलकाता नाइट राइडर्स ने बड़ी जीत दर्ज की। कोलकाता ने फॉर्म में चल रही राजस्थान रॉयल्स की टीम को सैंतीस रनों से हरा दिया। कोलकाता ने पहले खेलते हुए बीस ओवर में एक सौ चौहत्तर रन बनाए, लेकिन राजस्थान की टीम एक सौ सैंतीस रन ही बना पाई। राजस्थान की टीम ने कोलकाता नाइट राइडर्स के गेंदबाजों के आगे सरेंडर कर दिया। राजस्थान की टीम से सिर्फ टॉम करन ही कुछ मुकाबला कर पाए, वो चौवन रन बनाकर मैच के टॉप स्कोरर रहे। चीन से चल रहे तनाव के बीच भारत ने ज्यादा विकसित ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। ब्रह्मोस मिसाइल में नया स्वदेशी बूस्टर लगा है, जिससे इसकी रेंज और बढ़ जाएगी। मिसाइल की रेंज बढ़कर चार सौ किलोमीटर हो गई है, यानी ये मिसाइल अब चार सौ किलोमीटर दूर तक मार कर सकती है। इसे दुनिया की सबसे तेज क्रूज मिसाइल भी कहा जाता है। ब्रह्मोस मिसाइल को भारत और रूस ने मिलकर तैयार किया है। इसे जमीन, समुद्र और लड़ाकू विमानों से दागा जा सकता है। अमेरिकी नौसेना के एक लड़ाकू विमान की हवा में दूसरे विमान से टक्कर हो गई। कैलिफोर्निया में यह हादसा उस वक्त हुआ जब यह सिंगल सीट वाला लड़ाकू विमान रिफ्यूलिंग ऑपरेशन पर था। दूसरे विमान से टकराने के बाद फाइटर जेट क्रैश हो गया और उसका पायलट कूद गया, जिसका अस्पताल में इलाज चल रहा है। लड़ाकू विमान जिस विमान से टकराया उसमें आठ क्रू मेंबर्स थे, सभी सलामत हैं। इस हादसे के बाद दूसरे विमान की इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ गई। ये उसी विमान का वीडियो आप देख रहे हैं।
कोरोना की सबसे ज्यादा मार भारत में महाराष्ट्र में पड़ रही है। महाराष्ट्र के लोगों पर पड़ रही है मार, सबसे ज्यादा सख्ती भी वहीं पर है। लेकिन इस बीच अनलॉक फाइव में महाराष्ट्र को एक बड़ी राहत मिली है। सात महीने बाद सात महीने बाद बार और रेस्टोरेंट फिर से खुल रहे हैं।
महाराष्ट्र में पाँच अक्टूबर से रेस्टोरेंट और बार खुलेंगे। लंबे इंतजार के बाद आखिरकार महाराष्ट्र में रेस्टोरेंट, बार, फूड कोर्ट को खोलने की परमिशन मिल गई है। आने वाले पाँच अक्टूबर से महाराष्ट्र के लोग दोबारा से बार और रेस्टोरेंट में जाकर खाना खा सकते हैं। कोरोना संकट के बीच ये फैसला राहत लेकर आया है, लेकिन अभी लोगों को कुछ गाइडलाइन को फॉलो करना होगा, जिसके मुताबिक बार और रेस्टोरेंट में पचास प्रतिशत लोगों के बैठने की इजाजत है। महाराष्ट्र में जिस तरह से कोरोना के स्पीड पकड़ रहे हैं, वो भी बड़ी चिंता है। इसी को ध्यान में रखते हुए सिनेमा हॉल, मेट्रो और धार्मिक स्थल अभी बंद रहेंगे। मुंबई में बिना मास्क पहने कोई भी मॉल, रेस्टोरेंट, ऑफिस में नहीं जा सकता। बिना मास्क पहने लोगों पर दो सौ रुपए जुर्माना भी लगाया जाएगा। देवी पंडालों में सोशल डिस्टेंसिंग, सैनिटाइजर और थर्मल स्क्रीनिंग जरूरी है। गरबा और डांडिया का आयोजन करने की सख्त मनाही है। दशहरे पर रावण दहन के लिए लोगों को जाने की इजाजत नहीं है।
महाराष्ट्र में हो रही है सख्ती, लेकिन देश में आज से दी जाएगी ढील। क्यों? क्योंकि हम बढ़ रहे हैं अनलॉक फाइव की तरफ। कोरोना तो बढ़ ही रहा है, लेकिन जिंदगी ऐसे पटरी पर लौट रही है। आज से देश में बहुत से नियम बदल जाएंगे। वो कौन कौन से नियम है जो अनलॉक फाइव के तहत देश में बदलाव के स्तर पर आप देखेंगे, हमारे शानदार ग्राफिक्स के जरिए समझिए। आज से क्या क्या बदल जाएगा ये आपको हम बता रहे हैं। मिठाई की दुकानें जो कि अब तक बंद थी वो खुल जाएंगी। हालांकि मिठाई आपको मिल रही होगी लेकिन होम डिलीवरी हो रही होगी, अब आप जाकर ले सकते हैं। उज्ज्वला स्कीम में मुफ्त सिलेंडर बंद, ये भी जानकारी आप समझ लीजिए। इसके साथ साथ टीवी खरीदना महंगा हो जाएगा। जी हाँ, ये आप कोरोना काल का साइड इफेक्ट कह सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस की डिजिटल कॉपी अब चलेगी, ये बहुत अच्छी बात है। अब लाइसेंस आर सी साथ रखने की जरूरत नहीं है, फोन से सारे काम हो जाएंगे। विदेश पैसा भेजने पर टैक्स आज से लगेगा, यानी कि जो लगता था उसमें बढ़ोतरी। हेल्थ इंश्योरेंस में ज्यादा बीमारियों का कवरेज मिलेगा, अच्छी बात है। आपका जो हेल्थ इंश्योरेंस है उसका कवर अप बड़ा हो गया। सरकारी बैंक घर पहुंचेंगे आपके, यानी कि आपके घर पहुंचाकर सरकारी बैंक आपको लोन देंगे। एस बी आई की एक खबर है और ये खबर आपको नमस्ते भारत में आगे विस्तार से हम बताएंगे। आज से खुलेंगे ओपन एयर थिएटर्स और मैजिक शोज। हालांकि अभी यहां पर कुछ पाबंदियों के साथ ही इन्हें खोलने की इजाजत है। नमस्ते भारत में हमारी कोशिश होती है कि आपके स्वास्थ्य की जानकारी आपको दें, आपके निवेश की जानकारी आपको दें और देश में क्या बदल रहा है वो भी आपको समझाएं।
तो आप, आपको देखिए कितनी सरल भाषा में, सीधे शब्दों में और ग्राफिक्स के जरिए आपको समझाया हमने कि आखिर अनलॉक फाइव के बाद आपको क्या क्या फायदा होने वाला है, किस तरह से आप नई सुविधाओं का लुत्फ उठा सकेंगे। आप इन दिनों फेसबुक देख रहे होंगे, एक कपल चैलेंज चल रहा है, काफी ट्रेंड भी कर रहा है, लेकिन ये कपल चैलेंज आपके लिए आफत भी बन सकता है। पुलिस ने इसको लेकर लोगों को आगाह किया है। खबर देखिए और शेयर जरूर कीजिए।
अगर आप भी कपल चैलेंज हैशटैग के उकसावे में आकर फेसबुक या किसी दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपनी पत्नी के साथ, पार्टनर के साथ या गर्लफ्रेंड के साथ फोटो शेयर कर रहे हैं तो सावधान हो जाइए। ऐसा करना आपको मुसीबत में डाल सकता है। ये बात पुलिस भी कह रही है। पुलिस ने ऐसे किसी भी सोशल मीडिया चैलेंज को लेकर यूजर को आगाह किया है।
इस बात को पहले से ध्यान में रख करके चलें कि जो भी हम सोशल मीडिया पे पोस्ट डाल रहे हैं उसका मिसयूज हो सकता है। अपनी प्राइवेसी सेटिंग्स को देख करके चलें। तो एक प्रकार से सावधान रहने की बात है।
कपल चैलेंज का हिस्सा बने तो आपकी तस्वीरों से छेड़छाड़ करके उनका दुरुपयोग हो सकता है। तस्वीरों से छेड़छाड़ होगी तो आप ब्लैकमेलिंग का शिकार हो सकते हैं। आपके नाम से फर्जी फेसबुक I D बन सकती है। आपके नाम से सोशल ठगी की जा सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि इन कपल चैलेंज के स्रोत का पता नहीं है कि ये कहां से आया, किसने शुरू किया और क्यों शुरू किया।
हमें अभी तक ये नहीं पता है कि कहाँ से इनकी शुरुआत होती है, कि ये किस तरह के, कौन इसको शुरू करता है, इनिशिएट कहाँ से हो रहे हैं, और बिना उसको जाने पहचाने लोग अपना मतलब एक चैलेंज की तरह वो चलता है, एक ट्रेंड की तरह चलता है और लोग अपने पर्सनल डिटेल्स, पर्सनल फोटोग्राफ्स उसमें डाल देते हैं। तो कुछ भी शेयर करने से पहले आप किसी चीज़ की पहले ऑथेंटिसिटी चेक कर लीजिए कि वो क्या है क्या नहीं।
आगरा पुलिस की साइबर सेल ने तो इससे लोगों को आगाह करते हुए बाकायदा एडवाइजरी भी जारी की है।
देखिए, जनरली कुछ शिकायतें ऐसी आ रही है कि आ, किसी आ, कोई कपल्स ने कोई फ़ोटो डाले और अदर किसी ने भी कोई फ़ोटो डाले उसको मॉर्फ न करके उसकी फेक I D बनाना या उसको गलत तरीके से इस्तेमाल करना।
तो एक मामूली सी लापरवाही मुसीबत का सबब बन सकती है, इसलिए सतर्कता ही बचाव है, वरना साइबर क्रिमिनल आपकी जिंदगी को नर्क बना सकते हैं।
सोशल मीडिया पर अक्सर फेक न्यूज या फेक पोस्ट आप भी देखने होंगे। इससे लड़ने के लिए आई I T के छात्रों ने एक ऐप बनाया है जो जल्द ही लॉन्च भी होने वाला है। ये ऐप न केवल झूठ पकड़ेगा बल्कि सच्चाई भी बताएगा।
रोहतक के बीस साल के इंजीनियरिंग के छात्र अमन सिंघल उन आई I T छात्रों के ग्रुप के एक सदस्य हैं जिन्होंने फेक न्यूज और फेक पोस्ट से लड़ने के लिए एक मोबाइल ऐप बनाया है। अमन ने अपने साथियों के साथ मिलकर फेक विट नाम से ऐप तैयार किया है, जिससे फिलहाल टैक्स सूचनाओं की वैधता को जांचा जा सकता है। इसे ऑडियो और वीडियो संदेशों की वैधता को जांचने के लिए भी अपग्रेड किया जाएगा।
हमारा सॉफ्टवेयर ना तो सिर्फ फेक न्यूज़ को डिटेक्ट करता है, बल्कि हमारा सॉफ्टवेयर जो है, जो सच्चाई है उसको भी बाहर लेके आता है। और उसमें भी सच्चाई में भी अगर आपको एक पैराग्राफ पढ़ने के लिए दे दिया जाए तो हो सकता है कि आपके पास इतना टाइम ना हो कि आप पूरे पूरे पैराग्राफ के थ्रू जाएं और उसमें समझें कि असली में क्या बात थी जो मैं बताना चाह रहा था।
अमन और उनके दोस्त आई I T Dharwad के छात्र हैं। उनके इस आविष्कार को भारत सरकार से लेकर अमेरिका तक मान्यता मिली है। आने वाले दो महीने में वो इस ऐप को लॉन्च कर देंगे।
आजकल जो है काफ़ी सारे फेक न्यूज़ आ रहे हैं सोशल मीडिया पे, पोस्ट्स में। इस बारे में हमने ज़्यादा सोचने के लिए ये देखा कि जो अभी के सोल्यूशन है वो क्या करते हैं, अभी के उनमें क्या कमियां हैं क्या नहीं। तो हमें हमें अपनी सर्च से ये पता चला कि ऐसा कोई सोल्यूशन नहीं है जो कि हमें बता सके कि किसी बात में कितनी सच्चाई है कितना झूठ है।
अमन और उनके साथियों के बनाए ऐप फेकविट को यूजर जल्द ही गूगल प्ले स्टोर और एप्पल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर पाएंगे।
लॉकडाउन के दौरान आपने डिप्रेशन बढ़ने की कई स्टडीज देखी होंगी, पढ़ी होंगी, लेकिन बिहार के जहानाबाद में कुछ युवाओं ने इस मुसीबत को अवसर में बदल दिया। उन्होंने एक रचनात्मक अभियान छेड़ा और कई गांवों में पौध लगा दिए।
लॉकडाउन के दौरान चारों तरफ जब उदासियां पसरी हुई थी, लोगों में एक खीज सी पैदा हो रही थी। जहानाबाद के कल्पा खुर्द गांव के युवाओं की ये टोली धरती में हरियाली बो रही थी, अपने आसपास के गांवों में पौधे रोप रही थी, नर्सरी तैयार कर रही थी।
लॉकडाउन के पीरियड में हम लोग बिल्कुल गांव में कैद हो चुके थे, घर में महामारी में वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे और उस पीरियड में सोचे कुछ ऐसा करें जिससे समाज का भी उत्थान हो, बेहतर हो पर्यावरण के लिए।
चालीस युवाओं की ये टीम खाली पड़ी सरकारी जमीन, सड़क किनारे, तालाब और पोखरों के किनारे अब तक साढ़े तीन हजार से ज्यादा पौधे रोप चुकी है। इनमें से ज्यादातर युवा वो हैं जो कि बड़े शहरों में नौकरी करते थे और लॉकडाउन में घर आए। इन्होंने स्थानीय स्कूली छात्र छात्राओं को जोड़ा और देखते ही देखते चुपचाप एक रचनात्मक आंदोलन खड़ा हो गया।
देख के हमें लगा कि अगर हम लोग जितना पेड़ लगा सकते हैं, हम लोग जितना पेड़ लगाएंगे उतना ही ज़्यादा हमारे इन्वायरमेंट को इम्पैक्ट करेगा ये इन अ राइट वे, और हम लोग फिर जितना ज़्यादा ग्रीनरी फैला सकते हैं।
खास बात यह है कि इन युवाओं ने गांव-गांव जाकर बीज इकट्ठा किए और अपनी नर्सरी बनाई। अब जब इस नर्सरी में पौधे होने लगे तो उन्होंने उन पौधों को गांव-गांव में जाकर रोपना शुरू कर दिया।
तो I P L पर चर्चा के लिए हमारे साथ इंडिया टीम के पूर्व तेज गेंदबाज अतुल वासन जुड़ गए। अतुल, क्या आपको हैरानी नहीं हुई कि राजस्थान की मजबूत दिख रही टीम कागज पे बहुत मजबूत है, वो बल्ले उनके बल्लेबाज ताश के पत्तों की तरह बिखर गए?
देखिए, कल वही हुआ जो मैंने सोचा था। मुझे लग रहा था कि ये जो हैंगओवर लेके आएंगे शारजाह का राजस्थान रॉयल्स, वो कहीं उल्टा ना पड़े इन्हें, क्योंकि ये अलग कंडीशंस है। मैदान वो जो एक्स्ट्रा दस यार्ड का कुशन गेंदबाजों को मिल रहा है उसको कहीं नजरअंदाज ना कर दें, क्योंकि ये पिच भी वैसी नहीं है शारजाह में कि आंखें बंद करी और मार दिया। और मुझे लगता है पिछला मैच जो जीती थी मुंबई, मुंबई ने जो टाई किया था उसको भी ध्यान से देखा नहीं, उन्होंने विकेट्स बचा के रखे थे और इसलिए मुझे लगा जल्दबाजी कर दी। जिस तरह की शॉट्स खेली स्टीव स्मिथ ने पहले ही ओवर में, उस पर संजू सैमसन ने, औसतों का असूल भी होता है, law of averages caught up with them, but फिर भी मुझे लगा कि प्लानिंग जो थी उसमें कमी रह गई।
और इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको बता दें, राजस्थान के अलवर में एक महिला से गैंगरेप के मामले में दो आरोपी अब तक फरार हैं। ये मामला आज का नहीं है, चौदह सितंबर का है। चौदह सितंबर को गैंगरेप की घटना हुई और सत्रह तारीख को तिजारा थाने में महिला ने गैंगरेप का केस दर्ज करवाया।
तीस दिन पंद्रह दिन से ऊपर हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इस मामले में आरोपी फरार हैं। पुलिस अभी तक एक नाबालिग समेत चार आरोपियों को ही पकड़ पाई है। शाहिद और इमरान नाम के दो आरोपी अभी तक फरार हैं। पुलिस ने आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए चार टीमें बनाई हैं।
ये घटना उस वक्त हुई जब शादीशुदा महिला अपने भांजे के साथ अपने गांव वापस आ रही थी। इस दौरान छह सात बदमाशों ने उन्हें घेर लिया। महिला के भांजे को बंधक बनाकर रेप किया गया।
आरोपियों ने महिला के अश्लील वीडियो भी बनाया और उसे वायरल भी किया। घिनौनी घटना है।
महिला यहाँ हमारे इलाके की रहने वाली है काफ़ी बुजुर्ग महिला है, अनपढ़ महिला है। बुजुर्ग से मतलब मेरा चालीस साल से करीब के आसपास उनकी आयु है और वो अपने भांजे के साथ निकटवर्ती हरियाणा के गांव में किसी रिश्तेदार को ज़रूरत होने पर पैसे देने गई थी, आर्थिक सहायता करने गई थी उनकी। वापसी में ये लोग पहाड़ के रास्ते से आ रहे थे तो उस टाइम पे इनके साथ ये घटनाक्रम हुआ।
UP, फिर राजस्थान और अब मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में भी के खरगोन में भी हाथरस जैसी घटना घटी है। वहां पंद्रह साल की नाबालिग लड़की से गैंगरेप हुआ है। तीन आरोपी रात में पानी में खेत पर आए पानी देने और लड़की को उठाकर ले गए। यहां भी पुलिस के कामकाज के तरीके पर सवाल उठ रहे हैं। पीड़ित के घर वालों का आरोप है कि शिकायत के बाद भी पुलिस करीब डेढ़ घंटे बाद मौके पर पहुंची।
जब तक पुलिस पहुंचती तब तक आरोपी मौके से फरार हो चुके थे। खरगोन की घटना मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान, राजस्थान से लेकर uttar pradesh, तस्वीर नहीं बदलती, हालात नहीं बदलते।
बेटियों के साथ हर जगह दरिंदगी की खबर आ रही है, दिल को झकझोर देती है ये खबरें। और ये खबर आई है अब मध्य प्रदेश के खरगोन से। हाथरस, आजमगढ़, Bulandshahr, अलवर, खरगोन, सब जगह से ऐसी खबरें आ रही हैं दिल को दहला देती हैं।
आगे बढ़ते विदेश की खबर आपको दिखाते हैं। अजरबैजान आर्मेनिया के युद्ध के चार दिन बीत चुके हैं, आज पांचवा दिन है। अब तक सैनिकों के आमने सामने भिड़ंत नहीं हुई, पर दूर से हमले खूब हो रहे हैं। ड्रोन और गाइडेड बमों से टैंकों से लेकर रिहायशी इलाकों तक ध्वस्त हो रहे हैं। नए जमाने के युद्ध भारत के लिए भी एक सीख की तरह हो सकते हैं।
वीडियो देखा जिसमें अजरबैजान एक के बाद एक रॉकेट दाग रहा है और ये रॉकेट दुश्मन की जमीन पर जाकर गिरते हैं। जवाब में आर्मेनिया ने भी गोलाबारी की तस्वीरें जारी की है। लेकिन इस युद्ध की इससे भी बड़ी तस्वीर है ये, जिसमें आर्मेनिया की सैन्य गाड़ी को यू ए वी से निशाना बनाया गया। और सिर्फ निशाना बनाया ही नहीं गया, उसके विध्वंस की तस्वीर पर रिकॉर्ड कर अजरबैजान की सेना को भेजी गई। नागोर्नो काराबाख के इलाके में तुर्की की मदद से अजरबैजान बड़े पैमाने पर ड्रोन सेना का इस्तेमाल कर रहा है, जिसमें उसके सैनिक युद्ध के मैदान में उतरे बिना दूर से हमला करते हैं। दुश्मन को भनक होने से पहले ही ठिकाने तबाह हो जाते हैं। पिछले चार दिनों में ऐसी एक नहीं कई तस्वीरें सामने आई हैं।
जहां ड्रोन से दुश्मन के टैंक, गाड़ियां और बंकरों में लगे रेडार को उड़ा दिया गया। ड्रोन कितनी बड़ी तादाद में इस्तेमाल हुए, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि आर्मेनिया ने दावा किया है कि उसने अब तक तिरासी ड्रोन मार गिराए हैं। ऐसे में भारत को अब अपने बेड़े में ड्रोन बढ़ाने पर विचार जरूर करना चाहिए। हाल ही में भारत ने अमेरिकी M Q nine B Sky लेने का फैसला किया है, जिस पर अमेरिकी प्रशासन से बात चल रही है। इस ड्रोन को जनरल एटॉमिक्स कंपनी बनाती है, जो चालीस घंटे की उड़ान की ताकत रखता है और करीब चालीस हजार फीट की ऊंचाई तक उड़ सकता है और ढाई टन के लेजर गाइडेड बम और एयर टू सरफेस मिसाइल ले जा सकता है। इसके अलावा इसराइल के हेरोन ड्रोन को अपग्रेड करने का फैसला किया गया है। डी आर डी ओ भी शॉर्ट रेंज ड्रोन और एंटी ड्रोन सिस्टम बनाने की तैयारी में जुटा है। चीन ने ड्रोन की ताकत को पहचानते हुए पहले ही इस पर काम शुरू कर दिया था। इतना ही नहीं, खुफिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन पाकिस्तान को भी ऐसे ड्रोन देने की तैयारी में है। इसे देखते हुए भारत की आसमान में तैयारी बढ़ाए जाने की जरूरत है।
तो चीन से चल रहे तनाव के बीच भारत ने ज्यादा विकसित ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। चार सौ किलोमीटर दूर तक मार करने वाली ब्रह्मोस मिसाइल आत्मनिर्भर भारत की तरफ एक और कदम है।
ये आत्मनिर्भर भारत की तस्वीर है। ब्रह्मोस मिसाइल का कामयाब परीक्षण चीन के लिए यह खतरे की घंटी है। ये अकेली मिसाइल चीन पर भारी पड़ सकती है। ब्रह्मोस का परीक्षण पहले भी कई बार हो चुका है, तो इस बार नया क्या था? ब्रह्मोस मिसाइल में नया स्वदेशी बूस्टर लगा है, जिससे इसकी रेंज बढ़ेगी। मिसाइल का एयरफ्रेम यानी बाहरी ढांचे में सुधार हुआ है। चार सौ किलोमीटर की रेंज वाली मिसाइल का परीक्षण किया गया। इसे दुनिया की सबसे तेज क्रूज मिसाइल कहा जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसके बाद वैज्ञानिकों को बधाई दी। ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल प्रायोगिक परीक्षण एक और मील का पत्थर साबित हुआ है। ये परिष्कृत परिचालन क्षमता और अतिरिक्त स्वदेशी प्रौद्योगिकी को दर्शाने वाला है। सभी वैज्ञानिकों और इंजीनियरों को बधाइयां। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी इसे उपलब्धि बताया। स्वदेशी बूस्टर और एयरफ्रेम के साथ तय सीमा तक सफल उड़ान परीक्षण के लिए डी आर डी ओ और ब्रह्मोस टीम को बधाई। इस उपलब्धि से आत्मनिर्भर भारत की शपथ को बढ़ावा मिलेगा। ब्रह्मोस मिसाइल को भारत और रूस ने मिलकर तैयार किया है। ब्रह्मोस मिसाइल आवाज से दो दशमलव आठ गुना तेज उड़ सकती है। इसे जमीन, समुद्र और लड़ाकू विमानों से दागा जा सकता है। ज्यादा दूरी की ब्रह्मोस मिसाइल का पहले ही परीक्षण किया जा चुका है। भारत ब्रह्मोस टू पर भी काम कर रहा है, जो आवाज से सात गुना तेज उड़ पाएगी।